नमस्कार मित्रों, स्वागत है आप सभी का agri coaching by Vikas sir. अगर आप लोग agriculture TGT, PGT, AFO, double AO, agriculture supervisor, ICR, BHU किसी भी एग्रीकल्चर कॉम्पिटेटिव की तैयारी कर रहे हैं तो इस वीडियो को पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि आज हम सम्मिलित करने वाले हैं 25 क्वेश्चन, वो भी हॉर्टिकल्चर के, जो कि बार बार एग्जामों में पूछा जाता है। ये जो 25 क्वेश्चन है काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि हर बार कहीं ना कहीं एग्जामों में देखा जाता है, तो बार बार रिपीट होने रिपीट भी होता रहता है। तो ऐसे क्वेश्चनों को हम आज के वीडियो में सम्मिलित किए हैं, तो इस वीडियो को आप पूरा पूरा लास्ट तक जरूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कौन सा झूठे फल का उदाहरण नहीं है। ठीक है, कौन सा झूठे फल का उदाहरण है, उदाहरण बताना है आपको, इसमें से कौन सा झूठे फल का उदाहरण है। झूठा फल उसे कहते हैं, दो प्रकार के फल होते हैं, एक होता है सच्चा फल, एक होता है झूठा फल। झूठा फल का मतलब होता है कि जिसका फल का निर्माण अंडाशय के साथ साथ उसके थैलेमस पार्ट से भी हो, ठीक है, जिसका ये थैलेमस पार्ट होता है, ठीक है, उसका फल का निर्माण थैलेमस के साथ साथ अंडाशय के साथ साथ थैलेमस पार्ट भी हो, ठीक है, ये अंडाशय हो गया, ये थैलेमस हो गया, तो इसका पार्ट जो होता है ये थैलेमस के साथ भी फल का निर्माण हो जाता है। ऐसे फल को क्या कहा जाता है, ऐसे फल को झूठा फल कहा जाता है। तो आपको बताना है इसमें से कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं, सेब, आम, नाशपाती या एक और तीन दोनों। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेब और नाशपाती, यानी कि दोनों ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। देखते हैं, जब सेब को काटते हैं बीचों बीच में तो उसमें कुछ पार्ट उसका थैलेमस का लगा रहता है, काटने पर दिखाई देता है। तो नाशपाती में भी वही होता है, सेब में भी होता है, इसलिए इनको क्या कहा जाता है, झूठा फल कहा जाता है। ठीक है, तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा फर्स्ट और थर्ड। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर देखेंगे दो काफी इंपॉर्टेंट है। फलों को पकाने हेतु कौन सा हार्मोन्स का उपयोग करते हैं। ठीक है, ठीक है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है यहाँ पे। फलों को पकाने हेतु कौन से हार्मोन्स का उपयोग किया जाता है, इथाइलिन का या साइटोकाइनिन का या जी ए टू का या ए बी ए का। ठीक है, इन चारों में से बताइए कौन से हार्मोन का फलों के पकाने के रूप में प्रयोग में करते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि इथाइलिन का। फर्स्ट ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसका उपयोग हम किसमें करते हैं, फलों को पकाने के रूप में किया जाता है। ठीक है, एक प्रकार का ये गैसीय हार्मोन्स होता है। किस प्रकार का हार्मोन्स होता है, गैसीय हार्मोन होता है। और मार्केट में जो होता है ये अन्य नामों से भी उपलब्ध होता है। ठीक है, इथाइलिन के नाम से नहीं मिलता है, इसको इथरेल के नाम से मिलेगा। ठीक है, किस नाम से, इथरेल के नाम से मिलेगा और एथेपॉन के नाम से मिलेगा, एथेपॉन के नाम से मिलेगा। इन दोनों नामों से इथाइलिन मिलेगा। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तीन पर।
क्वेश्चन नंबर तीन कह रहा है, अंगूर में फलों का आकार बढ़ाने हेतु किस हार्मोन का उपयोग करते हैं? ठीक है, किसमें अंगूर में फलों के आकार को बढ़ाने हेतु किस हार्मोन्स का उपयोग करते हैं? एबीए का, जी ए थ्री का, आई ए ए का या साइटोकाइनिन का? साइटोकाइनिन के बारे में जानते हैं, कोशिका का आकार बढ़ाता है। ठीक है, किसका आकार बढ़ाता है? ये कोशिका का आकार बढ़ाता है। तो ये हमारे क्वेश्चन का गलत आंसर हो जाएगा। ठीक है, ये याद रखेंगे। और यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि पूछा फलों का आकार बढ़ाने तो किस हार्मोन्स का उपयोग करते हैं, तो जी ए थ्री। ठीक है, यानी कि जिब्रेलिक एसिड का स्प्रे करेंगे, छिड़काव करेंगे, इससे फलों का आकार में वृद्धि होगी अंगूर के। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड ऑप्शन। तो इसकी मात्रा भी आपको याद रखना है, यानी कि तीस से लेकर पचास पीपीएम। ठीक है, तीस से लेकर पचास पीपीएम की घोल से स्प्रे करना है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर चार कह रहा है, खजूर के बगीचे में नर और मादा का अनुपात होना चाहिए, एक अनुपात सौ, एक अनुपात तीन तीन, एक अनुपात एक जीरो या एक अनुपात तीन जीरो। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि नर में कितना रखते हैं, एक पार्ट रखते हैं और फीमेल दस, यानी कि दस अगर पौधे मादा के लगे हैं, फीमेल के लगे हैं, तो इसमें एक नर पौधे की आवश्यकता होगी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे थर्ड ऑप्शन, यानी कि एक अनुपात दस रखते हैं, ये आप याद रखेंगे। ठीक है, यानी कि इसमें क्या होता है, डायोसियस यानी कि एक लिंगित स्त्री होता है, इसके अंदर नर पुष्प और मादा पुष्प अलग अलग स्थानों पर पाए जाते हैं, इस कारण इसको क्या अनुपात में रखा जाता है। ठीक है, एक अनुपात दस में। यही हाल उसमें भी होती है पपीता के अंदर। ठीक है, एक अनुपात दस उसमें भी रखा जाता है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। क्वेश्चन नंबर पाँच कह रहा है कि जैम और जेली बनाने हेतु सबसे उपयुक्त फल कौन सा है? ठीक है, आपको बताना है किस फल से जैम बनाया जाता है सबसे अच्छा, किस फल से जेली बनाया जाता है। आम और केला, सेब और अमरूद, गाजर और आम, आम और सेब। तो यहाँ पे बता दे रहे हैं कि जैम जो बनाया जाता है ये इसके लिए सबसे अच्छा जो फल होता है वो होता है सेब, ठीक है, और पाइनएप्पल, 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 ये दो फल होते हैं जो जैम बनाए जाते हैं। जेली बनाने के लिए सबसे अच्छा फल जो होता है अमरूद होता है, ठीक है, अमरूद होता है, ये जेली बनाने के लिए सबसे अच्छा माना जाता है, क्योंकि जेली के अंदर जेली बनाने के लिए पैक्टिन की आवश्यकता पड़ती है, तो पैक्टिन वाला फल अमरूद अच्छा माना जाता है। तो ऑप्शन में देख लेते हैं जहाँ सेब और अमरूद होंगे वो फल अच्छे होंगे, ठीक है, जैम और जेली बनाने के लिए। यहाँ पे देख सकते हैं सेब है, यहाँ पे अमरूद है, ठीक है, दोनों ऑप्शन, यानी कि सेकंड ऑप्शन हमारा इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। जेली के लिए जो टीएसएस की आवश्यकता होती है, यानी कि कुल घुलनशील की आवश्यकता होती है, कितनी परसेंट, अड़सठ परसेंट आवश्यकता होती है। और उसी प्रकार जेली के लिए, ठीक है, ये जैम हो जाएगा, सॉरी ये जैम हो जाएगा, जैम के लिए टी एस एस की आवश्यकता पड़ती है अठहत्तर परसेंट और जेली के लिए पड़ती है पैंसठ परसेंट, ये आप याद रखेंगे। जेली के लिए पैंसठ परसेंट हो जाएगा और जैम के लिए अठहत्तर परसेंट, सिक्सटी एट परसेंट आवश्यकता पड़ती है टी एस एस की, कुल घुलनशील ठोस पदार्थ। और जेली सबसे अच्छी बनाई जाती है अमरूद से और सेब से बनाया जाता है जैम सबसे अच्छा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर छः पर।
क्वेश्चन नंबर छः काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन कह रहा है आम की सर्वाधिक निर्यात की जाने वाली किस्म कौन सी है? ठीक है, आम की ऐसी किस्म बताना, बताना है जो सबसे ज़्यादा निर्यात की जाती है। देख लेते हैं, आम्रपाली है, अल्फांसो है, नीलम या सिंधु। सिंधु के बारे में आप लोग सुने होंगे, सीडलेस वैरायटी जो होती है वो सिंधु हो जाएगी मैंगो की। और आम्रपाली के बारे में भी सुने होंगे कि सबसे बौनी प्रजाति जो होती है मैंगो की वो आम्रपाली होती है, यानी कि ढाई इंटू ढाई मीटर पर इसको लगाया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे पूछा सबसे ज़्यादा निर्यात करने वाली किस्म, वो हो जाएगी आपकी अल्फांसो, ठीक है। ये कहाँ पर पाई जाती है? महाराष्ट्र के अंदर पाई जाती है अल्फांसो, और ये सबसे ज़्यादा निर्यात करने वाली किस्म होती है अल्फांसो। इसके अंदर एक समस्या पाई जाती है स्पॉन्जी टिश्यू की, ठीक है। स्पॉन्जी टिश्यू की समस्या सबसे अधिक पाई जाती है किसके अंदर? अल्फांसो वेराइटी के अंदर। और अल्फांसो को ही जीआई टैग मिला है, ठीक है। जीआई टैग मिला है कहाँ पर? ये महाराष्ट्र के अंदर, ठीक है। रत्नागिरी और सिंधुदुर्ग जो क्षेत्र है वहाँ पर इसको अल्फांसो को जीआई टैग मिला है, ये आप याद रखेंगे। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड ऑप्शन। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर सात पूछ रहा है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगर आप लोग दोस्तों हमारे चैनल पर नए आए हैं तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। हमारे चैनल का नाम है Agri coaching by Vikas sir, ठीक है। तो देख लेते हैं क्वेश्चन कह रहा है खजूर का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? Phoenix dactylifera, Ziziphus morrisiana, Ficus benghalensis या एम्बेलिका ऑफिसिनेलिस। इन चारों में से बताइए कौन सा आम का, सॉरी खजूर का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि फोनिक्स डेक्टाइलिफेरा जो होता है ये खजूर का वैज्ञानिक नाम होता है। जीजीफस मोरिसियाना ये किसका हो जाएगा? ये हो जाएगा बैर का हो जाएगा, ठीक है। फाइकस बेंगालेंसिस ये हो जाएगा बरगद का, ठीक है, बरगद का वैज्ञानिक नाम होता है, कभी कभी एग्जाम पूछ लेता है। एम्बेलिका ऑप्सिनेलिस ये हो जाएगा आंवले का, ठीक है, आंवले का वैज्ञानिक नाम हो जाएगा एम्बेलिका ऑप्सिनेलिस। तो हम चारों ऑप्शनों के बारे में बता दिए हैं और चलते हैं अब क्वेश्चन नंबर आठ पर। क्वेश्चन नंबर पूछ रहा है कि बेमेल को छांटना है, ठीक है, यहाँ पे देखना है बेमेल को छांटना है आपको। देख लेते हैं, कार्पोमिया वेसोवियाना बैर का वैज्ञानिक, बैर का प्रमुख कीट है, या वीराकोला आइसोक्रेटस अनार का प्रमुख कीट है, बैक्ट्रोसेरा स्पीसीज अमरूद का प्रमुख कीट है, या फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम पपीता का प्रमुख रोग है। इन चारों में से बताना है कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पे देख लेते हैं, फर्स्ट ऑप्शन से शुरुआत करते हैं, कार्पोमिया वेसुयाना ये बैर का प्रमुख कीट है, यानी कि ये सही हो जाएगा। किसका वैज्ञानिक नाम होता है ये आपको याद रखना है, फल मक्खी का, ठीक है, फल मक्खी का वैज्ञानिक नाम क्या होता है? कार्पोमिया वेसुवियाना, ठीक है, ये बैर का प्रमुख कीट माना जाता है। उसके बाद वीरा वीराकोला आइसोक्रेटस ये हो जाएगा अनार की तितली, ठीक है, अनार की तितली जो होती है वो अनार में लगती है, ये इसकी प्रमुख कीट है। उसके बाद अमरूद का ब्रैक्टोसेरा स्पीसीज अमरूद में लगता है कीट, हाँ ये भी, ये भी एकदम करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ये भी करेक्ट है, ठीक है, ये तीनों ही करेक्ट है। ब्रैक्टोसेरा स्पीसीज जो होती है ये फल मक्खी है, ठीक है, फल ये फल मक्खी है, ठीक है। किस किसमें लगता है सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है? ये अमरूद के अंदर सबसे ज़्यादा नुकसान पहुंचाता है। तो यहाँ पे बेमेल को छांटना था तो बेमेल हो जाएगा हमारा यानी कि फोर्थ ऑप्शन, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा, क्योंकि फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम पपीते में ऐसा कोई रोग नहीं लगता है जो फ्यूजेरियम ऑक्सीस्पोरम के कारण लगता हो, भयंकर रोग नहीं लगता, ठीक है, ये ध्यान देंगे। तो क्वेश्चन नंबर चार एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर यहाँ पे देखेंगे काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कि बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। यहाँ पे पूछ रहा है वेपटेल रोग और ब्राउनिंग किसका दैहिक विकार है, यानी कि किसका फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर है। तो देख लेते हैं ऑप्शन, पत्ता गोभी का, फूल गोभी का, या मूली का, या प्याज का। तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि वेपटेल और ब्राउनिंग जो फिजियोलॉजिकल डिसऑर्डर लगता है ये फूल गोभी का लगता है, ठीक है। किसका हो जाएगा, सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। ब्राउनिंग जो होता है ये बोरान तत्व की कमी के कारण लगता है, और वेपटेल किसके कारण लगता है, ये मोलिब्डेनम तत्व की कमी के कारण लगता है, ये आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं दोस्तों क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। दोस्तों अगर आप लोगों को वीडियो पसंद है तो हमारे चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। देखते हैं क्वेश्चन नंबर क्या ग्यारह क्या कह रहा है। कह रहा है तरबूज में कौन सा विषैला तत्व पाया जाता है, ठीक है। यहाँ पे विषैला तत्व देखना है तरबूज के अंदर कौन सा पाया जाता है, कुकुरबिटेसिन, मार्मोलोडिसिन या सोरोसो सोरोटोनिन या सेपोनिन, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो तरबूज के अंदर जो विषैला तत्व पाया जाता है मेरे दोस्तों वो हो जाएगा सोरोटोनिन, यानी कि थर्ड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। कुकुरबिटेसिन ये किसमें पाया जाता है, यानी कि ये कड़वाहट होता है, ठीक है। कुकुर कुकुरबिटेसी जो सब्जियां होती हैं उसके उसमें जो कड़, कड़वापन आता है, कड़वापन या कड़वाहट कह सकते हैं, वो किसके कारण आता है, कुकुरबिटेसिन के कारण आता है। मोमोडिसिन ये किसमें पाया जाता है, ये करेले में पाया जाता है, ठीक है। करेले में कसेलापन किसके कारण, कुकुर मार्मोडिसिन के कारण होता है। सेपोनिन किसमें पाया जाता है, ये टमाटर में, टमाटर में आप याद रखेंगे, ठीक है। ये सब विषैले तत्व किसमें पाए पाए जाते हैं, टमाटर में, करेले में, कड़वापन, कुकुर, ये जो कुकुरबिटेसी है, ठीक है, तरबूज में, ये सब के बारे में हम बता दिए हैं। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे बारह। क्वेश्चन नंबर बारह कह रहा है बैगन में कड़वापन किसके कारण आता है, ठीक है। बैगन में कड़वापन यानी कि विषैला किसके कारण आता है, ग्लाइको एल्कोलाइड्स के कारण, सोलेनिन के कारण, या सेरोटोनिन के कारण, या मेमोडिसिन के कारण। इसके बारे में अभी बताए थे कि किस कि, किसमें कड़वापन होता है, करेले के अंदर कड़वापन किसके कारण, मेमोडिसिन के कारण। सेरोटिन के बारे में अभी बताए हैं किसमें, तरबूज के अंदर, तरबूज के अंदर सेरोटोनिन के कारण। सोलेनिन ये इसके बारे में बता दिए, आलू में जो हरापन हो जाता है, आलू हरा हो जाता है, सोलेनिन के कारण होता है। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पे, यानी कि फर्स्ट ऑप्शन, बैगन में कड़वापन ग्लाइको एल्कोलाइड्स के कारण, या ऑप्शन में अगर ग्लाइको एल्कोलाइड्स ना दें तो उसकी जगह पे सोलेनिन दे सकता है, ठीक है, सोलेसोडीन के कारण, सोलेसोडीन के कारण, दोनों में से एक ऑप्शन आपको मिल जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह नंबर पर।
यहाँ पे क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन कह रहा है ब्लांचिंग कितने समय तक की जाती है, ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, यानी कि सब्जियों और फलों के अंदर ब्लांचिंग करते हैं, यानी कि गर्म पानी होता है हल्का, उसके अंदर फल और सब्जियों को टुकड़े को काट कर उसमें कुछ मिनट तक रखते हैं, उसके बाद निकाल लिया जाता है, तो उसको उस क्रिया को कहते हैं ब्लांचिंग। तो ये कितने मिनट तक करते हैं, तो इसको आपको बताना है, एक से दो मिनट, दो से पाँच मिनट, दस से पंद्रह मिनट या तीस से बत्तीस मिनट। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि दो से पाँच पाँच मिनट, सेकेंड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्वेश्चन नंबर चौदह कह रहा है डिब्बाबंदी करते समय फलों को संसाधन कितने तापमान पर करना है, ठीक है, यहाँ पे फलों पे फलों का पूछा ना कि सब्जी का पूछा है। तो ऑप्शन देख लेते हैं 115 से 121 डिग्री, 110 डिग्री, 32 से 40 या 100 डिग्री सेंटीग्रेड। यहाँ पे फल पूछा है तो फलों के लिए हो जाएगा 100 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर फलों को डिब्बाबंदी के लिए संसाधन करते हैं, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद बात कर लेते हैं कि अगर यहाँ पे दे देता सब्जी, सब्जियों को कितने डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर संसाधन यानी कि डिब्बाबंदी करते हैं तो हो, तब हो जाता हमारा 115 से लेके 121 डिग्री सेंटीग्रेड, ये हो जाएगा सब्जी के लिए, ठीक है, ये आप याद रखेंगे सब्जी के लिए हो जाएगा 115 से 121 डिग्री सेंटीग्रेड। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 15 पर। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है किस औषधीय पौधे का उपयोग बायोडीजल के रूप में यानी कि जैव ईंधन के रूप में किया जाता है, इसबगोल, जेट्रोफा, सफ़ेद मुसली या एलोवेरा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि जेट्रोफा का उपयोग हम बायोडीजल यानी कि जैव ईंधन के रूप में करते हैं। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा मेरे मित्रों यानी कि जेट्रोफा, यानी कि सेकंड ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 16 पर। यहाँ पे क्वेश्चन कह रहा है किस सब्जी में प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक पाई जाती है, ठीक है, कुछ सब्जियों का यहाँ पे नाम आप देख सकते हैं और इसमें से बताना है किसके अंदर प्रोटीन की मात्रा सर्वाधिक होती है। देख लेते हैं, भिंडी है, टमाटर है, फूलगोभी है या मटर है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि मटर के अंदर क्या होता है, प्रोटीन की मात्रा सबसे अधिक पाई जाती है। कितनी मात्रा पाई जाती है प्रोटीन की मात्रा, तो 7.2% ये प्रोटीन की मात्रा पाई जाती है, वो भी हरे मटर में, ठीक है, हरा मटर के अंदर ये इतनी मात्रा प्रोटीन की पाई जाती है 7.2%, ये आप याद होना चाहिए। तो चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 17 पर। क्वेश्चन कह रहा है लोकाट व लीची, ठीक है, यहाँ पे पूछा लोकाट और लीची के जो फल होते हैं किस जलवायु के लिए अच्छे माने जाते हैं, कौन सी जलवायु में इसको लगा सकते हैं लोकाट को और लीची को। ऑप्शन देखते हैं, उष्ण जलवायु, उपोष्ण जलवायु, शुष्क जलवायु या शीतोष्ण जलवायु, यानी कि टेम्परेट है, सब टेम्परेट है, एरिड है या टेम्परेट है। इन चारों में से बताइए, ट्रॉपिकल, सब ट्रॉपिकल और टेम्परेट और एरिड, चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि उपोष्ण जलवायु के लिए लीची को भी उपोष्ण जलवायु में लग, जलवायु में लगा सकते हैं और लोकाट को भी जलवायु में लगा सकते हैं। लोकाट जो होता है ये आपका रोजेसी फैमिली का, ठीक है, रोजेसी, रोजेसी फैमिली से बिलोंग करता है, ठीक है, लोकाट जो होता है। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सेकंड ऑप्शन उपोष्ण, ठीक है, जिसको सब ट्रॉपिकल के नाम से बोला जाता है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पर। क्वेश्चन देखेंगे, काफ़ी बेहतरीन क्वेश्चन है जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, इस प्रकार के एग्जाम में आने की काफ़ी ज़्यादा संभावना रहती है। कह रहा है प्याज के भंडारण के समय अंकुरण को रोकने के लिए किस रसायन का स्प्रे करते हैं, एन ए ए का, एम एच का, जी ए थ्री का या P C P A का। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि एम एच मेलक मेलिक हाइड्राजाइड का स्प्रे कर देते हैं जिससे प्याज का अंकुरण रुक जाता है, ठीक है। तो हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ इसमें सेकंड ऑप्शन। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर उन्नीस पर। क्वेश्चन कह रहे हैं यहाँ पे राष्ट्रीय बीजीय मसाला अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? तबीजी अजमेर में, या खेमरी धौलपुर में, बीछा मेड़ा बीकानेर में, या डिडोल जयपुर में? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि आपको बता चुके हैं बीजीय मसाला अनुसंधान केंद्र कहाँ पे है, ये तबीजी अजमेर में हो जाएगा, ठीक है, यानी कि राजस्थान में है। तो ए ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस पर। क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्वेश्चन कह रहा है सही सुमेलित कीजिए, ठीक है, इसमें से बताना कौन सा करेक्ट आंसर होगा। टमाटर लाइकोपार्सिकान एस्कुलेंटम, आम मेजिफेरा इंडिका, लहसुन एलियम सेटाइवम, या सभी सही है। तो आप लोग जानते हैं टमाटर का वैज्ञानिक नाम लाइकोपार्सिकान एस्कुलेंटम, आम का मेजिफेरा इंडिका, लहसुन का एलियम सेटाइवम, ठीक है। तो ये हमारे क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा, यानी कि उपयोग सभी आंसर इसके करेक्ट आंसर हो जाएंगे। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर बाईस पर। क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, क्वेश्चन कह रहा है पर्वतीय क्षेत्रों में फल वृक्ष लगाने हेतु अनुमोदित विधि कौन सी है, ठीक है। जो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं वहाँ पे कौन सी विधि सबसे अच्छी मानी जाती है फल लगाने के लिए? वर्गाकार विधि, पंचकुल पंचभुजाकार, सीढ़ीदार या आयताकार। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि जो विधि है सीढ़ी नुमा, ठीक है, सीढ़ी नुमा विधि जो पहाड़ी क्षेत्रों के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है, यानी कि ए ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसमें क्या होता है, इस प्रकार के मान लीजिए पहाड़ होता है, ठीक है, पहाड़ पे इस प्रकार सीढ़ी होती है, इसमें प्लांट लगा देते हैं, यहाँ प्लांट लगा देते हैं, यहाँ प्लांट हो जाता है, इस प्रकार के पौधे लगा देते हैं, इसको सीढ़ी विधि बोला जाता है, ठीक है। उसमें एक खाई भी ऐसे होती है, ठीक है, ऐसे ऐसे करके निर्माण होता है। तो यहाँ पे एक प्लांट लगा दिए, यहाँ पे एक प्लांट लगा दिए, यहाँ पे प्लांट लगा दिए, यहाँ पे जो पानी है इस तरीके से नीचे आता रहता है, ठीक है, पानी देने के यानी कि ऊपर पानी डाला जाता है, नीचे की तरफ आता रहता है। तो इस प्रकार को, इस प्रकार की विधि को क्या कहते हैं, सीढ़ीदार विधि कहा जाता है। तो ये पर्वतीय क्षेत्रों के लिए सबसे अच्छी मानी जाती है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर तेईस पर। क्वेश्चन नंबर तेईस, तेईस नंबर क्वेश्चन करा बेमेल कौन सा है, ठीक है, इसमें से बताना है, यानी कि तीन ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर होंगे और इसमें एक जो है इनकरेक्ट होगा। उत्पत्ति स्थान पूछा है, तो आम का उत्पत्ति स्थान क्या इंडो मलाया है, केले का उत्पत्ति स्थान क्या इंडो मलाया दक्षिणी पूर्वी एशिया है, बैर का उत्पत्ति स्थान इंडो चाइना है, या अनार का उत्पत्ति स्थान ईरान है। इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा या इनकरेक्ट बेमेल वाला पूछा तो इसका हो जाएगा यानी कि ए ऑप्शन, ठीक है। आम का इंडो मलाया नहीं होता, इंडो बर्मा होता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे, इंडो बर्मा होता है। बाकी केले का उत्पत्ति स्थान इंडो मलाया होता है, बैर का इंडो चाइना और अनार का ईरान होता है। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर चौबीस पर। क्वेश्चन नंबर देखेंगे यहाँ पर चौबीस, चौबीस नंबर क्वेश्चन कह रहा है बेमेल को छांटना, इसमें से चार ऑप्शन में से बताना है कौन सा इनकरेक्ट है। टमाटर का लाल रंग लाइकोपिन के कारण, मिर्च का तीखापन कैप्सेसिन के कारण, बैगन में कड़वापन ग्लाइको एल्कोलाइड्स के कारण, या उपयुक्त सभी। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा यानी कि सभी, ठीक है, फोर्थ ऑप्शन इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा। टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है, लाइकोपिन के कारण होता है, मिर्च का तीखापन कैप्सेसिन के कारण होता है, और मिर्च का लाल रंग कैप्सेथीन के कारण होता है, ये याद रखेंगे। बैगन का कड़वापन ग्लाइको एल्कोलाइड्स के कारण होता है, ठीक है, ये आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं क्वेश्चन नंबर 25 पर, जो कि आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन होगा। क्वेश्चन यहाँ पे पूछा है जो कि आज का लास्ट क्वेश्चन है, पूसा नन्हा किसकी किस्म है, ठीक है, आपको बताना पूसा नन्हा किसकी किस्म है, केला की है, अनार की है, पपीता की है या अमरूद की, इन चारों में से बताइए कौन सा करेक्ट आंसर हो जाएगा। तो पूसा नन्हा के बारे में आप लोग सुने होंगे, काफ़ी फेमस वैरायटी है, तो ये हो जाएगी पपीता की, ठीक है। पूसा नन्हा किसकी वैरायटी है, पपीता की हो जाएगी। किस प्रकार की होती है ये, यानी कि ये हो जाएगी डायोसियस प्रकार की हो जाएगी, ठीक है, तो ये आप याद रखेंगे। तो पूसा नन्हा, पूसा ड्वार्फ, पूसा ज्वाइंट, ये सब वैरायटियाँ जितनी हैं पपीते की वैरायटियाँ हैं, ठीक है, इसको आप याद रखेंगे। चलिए चलते हैं, आज का हमारा यही टॉपिक समाप्त हुआ, यानी कि 25 क्वेश्चनों की सीरीज आज यहीं हमारी समाप्त हुई। कल फिर बेहतरीन क्वेश्चनों को आज कल के डेट में लेके आएंगे। आज के क्वेश्चन कितने आप लोगों को, आप लोगों के 25 में से कितने क्वेश्चन आपको आ रहे थे, कितने क्वेश्चन आप कर पा रहे थे, इसका आंसर आप कमेंट में लिखिए। 25 क्वेश्चन में आप लोगों को 15 सही आ रहे थे या 25 के 25 आ रहे थे या 25 में से 20 क्वेश्चन आपको आ रहे थे, ठीक है। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त होता है। जितने लोग देख रहे हैं वीडियो को, सभी लोगों को धन्यवाद।